YouTube channel PARIKSHA SAHPATHI में आप सभी का <clears throat> हार्दिक स्वागत है। Good evening to all of you. मैं रितु। जैसे कि आपको पता ही है, हमारे library_science की क्लास होती है, टीजीटी library_science की आपकी क्लास है, Marathon आपकी क्लास होती है। ये डेली आपको क्वेश्चन करवाए जा रहे हैं और थ्योरी की क्लास आपकी चली रही है। थ्योरी की क्लास आपके आशीष सर ले ही रहे हैं। ये आपको अगर आपको प्रीवियस ईयर के, प्रीवियस ईयर के यानी ओल्ड पेपर अगर आपको चाहिए तो मात्र थर्टी रुपये में आपको प्रीवियस ईयर के ओल्ड पेपर आपको मिल रहे हैं, ओल्ड पेपर आपको मिल रहे हैं। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप तीस रुपये में प्रीवियस ईयर के पेपर परचेज कर सकते हो, खरीद सकते हो। प्रीवियस ईयर के लिए पेपर जो आपके लिए इम्पोर्टेंट है, क्योंकि प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन होते हैं उन्हीं में से जो प्रीवियस ईयर के आपके पेपर हुए हैं उन्हीं में से आपको बहुत से क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिलेंगे। तो प्रीवियस ईयर के जो पेपर होते हैं वे आपको निकालने चाहिए। चलिए नेक्स्ट पेज पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट पेज की और नेक्स्ट पेज पर आपको दिया गया है क्लास कौन सी आपकी थर्टी फोर क्लास है, चौंतीसवीं आपकी क्लास है, ये चौंतीसवीं आपकी ये क्लास हो है थर्टी फोर, ये आपकी चौंतीसवीं क्लास है। चलिए नेक्स्ट पेज पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट आपका दिया गया question number first, question first अब आपका क्वेश्चन फर्स्ट में दिया गया है which of the following has stopped, which of the following has stopped publishing in the print form since 2012? 2012 से निम्नलिखित में से किसने मुद्रित रूप से अपना प्रकाशन बंद कर दिया है? 2012 से निम्नलिखित में से किसने मुद्रित रूप से क्या करा, जो अपना प्रकाशन था वो बंद कर दिया है, तो किसने किया है? चलिए देखते हैं। ऑप्शन ए है आपका, option A Europa World Year Book, option B Times of India Directory, option C New Encyclopedia Britannica, option D Keesing's, Keesing's Contemporary Archives, archives होगा ये आपका। फिर आपको दिया गया बताइए 2012 जो है आपका क्वेश्चन में पूछा गया है, 2012 से निम्नलिखित जो 2012 है इनमें से किसने जो मुद्रित रूप से क्या जो अपना प्रकाशन था वो बंद कर दिया है, तो किसने किया अपना प्रकाशन आपका बंद किया था? न्यू इंसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका ने अपना प्रकाशन बंद कर दिया था। क्वेश्चन फर्स्ट का ऑप्शन सी राइट आंसर है। जो आपका इंसाइक्लोपीडिया यानी कि ब्रिटानिका का जो प्रथम संस्करण था वो कब हुआ आपका? 1768 में, 1768 में आपका सत्रह सौ अड़सठ में क्या आपका जो न्यू एनसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका है इसका प्रथम संस्करण हुआ था। प्रथम क्या हुआ था? प्रथम संस्करण आपका हुआ था कब? सत्रह सौ अड़सठ में आपका एनसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका का प्रथम संस्करण हुआ था। इसका, इसको जो कौन से नाम से प्रकाशित किया गया था? इसका जो नाम था आपका इंसाइक्लोपीडिया का क्या नाम था? Dictionary of art science and general literature के नाम से प्रकाशित किया गया था। कौन से नाम से आपका? Directory of arts science and general literature के नाम से प्रकाशित किया गया था। प्रथम संस्करण इसका सत्रह सौ अड़सठ में हुआ था और जो पंद्रहवा यानी कि जो पंद्रहवा संस्करण था, कौन सा संस्करण? पंद्रहवा जो संस्करण था आपका वो कब हुआ था? पंद्रहवा संस्करण जो था इसका उन्नीस सौ चौहत्तर, उन्नीस सौ चौहत्तर में यानी नाइनटीन सेवेंटी फोर में इसका पंद्रहवा संस्करण किया गया था। इसके जो इसका जो नाम रखा गया, न्यू नाम क्या, इसका जो नाम था न्यू इंसाइक्लोपीडिया के नाम से इसे अंतिम बार प्रिंट संस्करण किया गया और बारह में घोषणा प्रकाशित हुआ। तो ये क्या था आपका? तो उसके बाद इसने क्या कर दिया, दो हज़ार बारह से इसने अपना जो मुद्रित रूप से अपना प्रकाशन बंद कर दिया था, अपना प्रकाशन बंद किया था। प्रथम जो संस्करण था इसका वो आपका सत्रह सौ अड़सठ में था। इसका नाम क्या था उस time? Dictionary of art science and general literature इसका नाम था। देन इसका पंद्रहवा संस्करण हुआ उन्नीस सौ चौहत्तर में। फिर इसको नए नाम दिया गया न्यू इंसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका के नाम से इसका अंतिम बार प्रिंट संस्करण हुआ था दो हज़ार दस और बारह में क्या हुआ था, इसने मुद्रित रूप से अपना प्रकाशन बंद कर दिया था। चलिए क्वेश्चन फर्स्ट का आपका ऑप्शन सी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका question number second. Next question आपका दिया गया question second, generally the information sources are divided mainly into following two categories. आमतौर पर सूचना स्रोतों का मुख्य रूप से दो भिन्न श्रेणियों में विभाजित किया जाता है। जो आमतौर है, आमतौर पर जो सूचना स्रोतों को मुख्य रूप से दो क्या भिन्न श्रेणियों में आपको डिवाइड किया गया, कैटेगराइज किया गया, विभाजित किया गया है। Option A primary and secondary, प्राथमिक और द्वितीयक। Option B reference and information, संदर्भ और सूचना। Option C book and periodicals, पुस्तक और पत्रिका। Option D documentary and non print, वृत्तचित्र और गैर मुद्रित। इसका राइट आंसर क्या आपका? प्राइमरी एंड सेकेंडरी, प्राथमिक और द्वितीयक इसका राइट आंसर होगा। तो दो श्रेणियों में जो विभाजित किया गया था वो कौन कौन सी श्रेणी आपकी? प्राइमरी और सेकेंडरी श्रेणी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं अब हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है अब आपका क्वेश्चन नंबर थर्ड।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्वेश्चन थर्ड दिया गया एन, क्वेश्चन थर्ड है अब आपका an annual volume of current information in descriptive and और statistical form sometimes limited to specific field is known as. ऐसा स्रोत जिसमें वर्तमान जानकारी विवरण और या सांख्यिकीय के रूप में कुछ बार विशिष्ट क्षेत्र तक ही सीमित होती है, डैश कहलाता है। तो वो क्या कहलाता है आपको बताना है। जो ऐसा स्रोत आपको बताना है, ऐसा स्रोत जिसमें वर्तमान जानकारी विवरण और या सांख्यिकीय के रूप में कुछ बार क्या हो विशिष्ट क्षेत्र तक ही सीमित होती है, वो कहलाता है। तो क्या कहलाता है आपका? ऑप्शन ए है एल्मेनेक पंचांग, ऑप्शन बी ईयर बुक वार्षिकी ग्रंथ, ऑप्शन सी डायरेक्टरी निर्देशिका, ऑप्शन डी हैंडबुक हस्त पुस्तिका, हस्त पुस्तिका। तो क्वेश्चन थर्ड का राइट आंसर क्या आपका? ईयर बुक वार्षिकी ग्रंथ। क्वेश्चन थर्ड का ऑप्शन बी आपका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं अब हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर फोर। क्वेश्चन फोर है अब आपका which of the following is a synonym of lexicon. Which of the following is a synonym of lexicon. निम्न में से लेक्सिकॉन का पर्याय शब्द कौन सा है? तो आपको पर्याय शब्द पूछा गया है, पर्याय शब्द आपसे पूछा गया। ये क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन फोर्थ क्या आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। निम्न में से आपको लेक्सिकॉन का जो पर्याय शब्द है वो बताना है। तो पर्याय शब्द किसका? लेक्सिकॉन का। ऑप्शन है आपका इंसाइक्लोपीडिया विश्वकोश, ऑप्शन बी डायरेक्टरी निर्देशिका, ऑप्शन सी डिक्शनरी शब्दकोश, ऑप्शन डी ईयर बुक वार्षिकी ग्रंथ। तो बताइए लेक्सिकॉन का जो पर्याय शब्द है वो कौन सा होगा? तो पर्याय शब्द है आपका ईयर बुक, ईयर बुक वार्षिकी ग्रंथ। जो आपका वार्षिकी ग्रंथ है वो किसका पर्याय शब्द है आपका? सिनोनियम है आपका लेक्सिकॉन का। किसका? लेक्सिकॉन का सिनोनियम है। लेक्सिकॉन का सिनोनियम आपका क्या है? जो सिनोनियम आपका है, सिनोनियम आपका क्या है? ईयर बुक वार्षिकी ग्रंथ इसका सिनोनियम होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं अब हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर फिफ्थ। अब आपके पास टाइम इतना नहीं है, जितने ज़्यादा आप क्वेश्चनों की प्रैक्टिस कर सकते हो। अब तक आपकी जितनी भी क्लास हो चुकी है, थ्योरी क्लास हो या फिर क्वेश्चन की क्लास हो, आप उसको रिवाइज कीजिए जितनी ज़्यादा। और क्वेश्चन की आप जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस कर लोगे, क्वेश्चन की जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस करोगे उतना बेनिफिट आपका होगा, उतना बेनिफिट आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा। प्रैक्टिस आप जितनी ज़्यादा करोगे उतना आपके लिए बेस्ट है, तो इसलिए प्रैक्टिस कीजिए। और जो ओल्ड पेपर है आपके, ओल्ड पेपर है आपके, उन्हें भी आप निकालिए। ओल्ड पेपर को आप ओल्ड पेपर जो आपके हैं उन्हें भी आप निकालिए। ओल्ड पेपर्स का आपको बेनिफिट एग्ज़ाम में देखने मिल, को मिलता है, क्योंकि एग्ज़ाम में ओल्ड पेपर से रिपीट क्वेश्चन यानी कि जो ओल्ड पेपर होते हैं उनमें से बहुत से क्वेश्चन आपको रिपीटेड मिलते हैं, रिपीटेड मिलते हैं जो बार बार रिपीट होते हैं, तो इसलिए ओल्ड पेपर का भी आपको बेनिफिट देखने को मिलेगा। ओल्ड पेपर अगर आपको चाहिए तो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तीस रुपये में मात्र, केवल तीस रुपये में आपको ओल्ड पेपर मिल रहे हैं, तो आप परचेस कर सकते हो। चलिए क्वेश्चन अब आपका question number fifth, question number fifth आपका दिया गया है bibliography of bibliographies fall under which source of information. Bibliography of bibliographies निम्न में से किस प्रकार का सूचना स्रोत है? बिब्लियोग्राफी ऑफ बिब्लियोग्राफीज निम्न में से किस प्रकार का सूचना स्रोत है? तो बताइए कौन से प्रकार का सूचना स्रोत है? ऑप्शन ए आपका प्राइमरी प्राथमिक, ऑप्शन बी सेकेंडरी द्वितीयक, ऑप्शन सी टर्सरी तृतीयक, ऑप्शन डी क्वाटरनरी चतुर्थ। तो बताइए किस प्रकार का सूचना स्रोत है, किस प्रकार का सूचना स्रोत है आपने बताना है। तो प्राइमरी यानी प्राथमिक सूचना स्रोत है। क्वेश्चन फिफ्थ का ऑप्शन है क्या है, राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया गया question number sixth, question number six आपका है A gazette provides the information about which of the following. A gazette provides the information about which of the following. Gazette निम्न में से किस प्रकार की सूचना देता है? जो गजट होता है आपका वो किस प्रकार की आपको इन्फॉर्मेशन देता है या सूचना आपको देता है? तो बताइए कौन से टाइप की वो इन्फॉर्मेशन या सूचना देता है, क्या जो आपका गजट, गजट होता है। ऑप्शन है आपका मोनूमेंट स्मारक, option B history of various places अलग अलग स्थानों का इतिहास, ऑप्शन सी जियोग्राफिकल एरियाज भौगोलिक क्षेत्रों, option D government orders and notice सरकारी आदेश और सूचना। तो बताइए जो गजट होता है वो किस प्रकार की सूचना देता है? जो गजट है आपका वो सूचना देता है आपको गवर्नमेंट ऑर्डर्स एंड नोटिस की, सरकारी आदेश और सूचना की जो आपको सूचना देगा वो क्या देगा? गजट जो होता है वो आपको सरकारी आदेश और सूचना की सूचना देता है। सूचना की क्या देता है आपको? सूचना देता है। गजट क्या है आपका? गजट है आपका <coughs> सॉरी, जो गजट होता है, गजट क्या है आपका? एक सार्वजनिक पत्रिका है। एक क्या है आपका? भारत का जो राजपत्र है उसका एक सार्वजनिक पत्रिका है और कानूनी दस्तावेज है। तो गजट क्या है आपका? गवर्नमेंट का है, जिससे आपको क्या पता चलता है? आपको सरकारी आदेश और सूचना का सूचना का पता चलता है। क्या जो गजट के माध्यम से आपको सूचना मिलती है, जो सरकारी आदेश होते हैं उनका आपको पता चलता है किसके माध्यम से? गजट के माध्यम से। गजट के माध्यम से आपको पता चलता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। जो गजट होता है आपका, गजट जो गजट होता है वो एक नोटिस होता है, नोटिस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब गजट आपने देख लिया, गजट जो होता है वो किस प्रकार की सूचना आपने देता है? सरकारी आदेश और सूचना की इंफॉर्मेशन देता है। ये क्वेश्चन सिक्स आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन सिक्स क्या आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया गया question number seven, the budget of the library is prepared for the dash. The budget of the library is prepared for the dash. पुस्तकालय का बजट डैश के लिए तैयार किया जाता है। जो पुस्तकालय का जो बजट है वो डैश के लिए तैयार किया जाता है। तो किसके लिए तैयार किया जाता है? ऑप्शन ए नेक्स्ट ईयर, आगामी वर्ष। ऑप्शन बी करंट ईयर, चालू वर्ष। ऑप्शन सी पास्ट ईयर, पिछले वर्ष। ऑप्शन डी नेक्स्ट ईयर, आगामी वर्ष हो। तो बताइए पुस्तकालय का जो बजट होता है वो किसके लिए तैयार किया जाता है? तो पुस्तकालय का बजट आपका नेक्स्ट ईयर यानी आगामी वर्ष के लिए तैयार किया जाता है। जो पुस्तकालय यानी जो library का जो बजट होता है वो क्या आपका नेक्स्ट ईयर के लिए तैयार किया जाता है। नेक्स्ट ईयर के लिए क्या किया जाता है? तैयार किया जाता है। बजट आपका तैयार किया जाता है। तो क्वेश्चन सेवन का ऑप्शन है आपका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर एट। क्वेश्चन एट में दिया गया है the term, the term evaluation in library science is known as. पुस्तकालय विज्ञान में मूल्यांकन पद से तात्पर्य है। पुस्तकालय विज्ञान में मूल्यांकन पद से तात्पर्य है। Option A means of improving operation and services, संचालन एवं सेवाओं में सुधार के साधन। Option B checking the collection, संग्रह की जांच करना। Option C maintenance of book and graphic graphic materials, graphic materials, पुस्तकों एवं ग्राफिक सामग्री का रखरखाव।
Option D remote login software, दूरस्थ स्थित लॉगिन सॉफ्टवेयर। तो क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है जो इवोल्यूशन यानी कि टर्म जो इवोल्यूशन है in library science is known as, तो पुस्तकालय विज्ञान में मूल्यांकन पद से तात्पर्य है। तो क्या तात्पर्य आपका? तात्पर्य है means of improving operation and services, संचालन एवं सेवाओं में क्या सुधार के साधन का तात्पर्य है। क्वेश्चन एट का ऑप्शन है आपका राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है क्वेश्चन नंबर नाइन। नेक्स्ट क्वेश्चन है question nine, what is third one in the trinity the library along with users and documents. उपभोगकर्ता और प्रलेखों के अलावा पुस्तकालय में तीसरा महत्वपूर्ण क्या है? उपभोगकर्ताओं और प्रलेखों के अलावा पुस्तकालय में तीसरा महत्वपूर्ण पूछा गया है। तो तीसरा महत्वपूर्ण क्या है आपका? ऑप्शन ए है आपका स्टाफ कर्मचारी, ऑप्शन बी पुस्तकालय अध्यक्ष librarian, ऑप्शन सी बिल्डिंग भवन, ऑप्शन डी मैनेजमेंट प्रबंधन। तो बताइए तीसरा महत्वपूर्ण आपसे पूछा गया है, तो तीसरा महत्वपूर्ण क्या होगा? तीसरा महत्वपूर्ण है आपका स्टाफ यानी कर्मचारी इसका महत्वपूर्ण है। तीसरा जो आपका है वो क्या है? कर्मचारी स्टाफ इसका है। चलिए क्वेश्चन नाइन का ऑप्शन है आपका राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर टेन। क्वेश्चन टेन आपका दिया गया है which of the following are tertiary sources of information. निम्नलिखित में सूचना के तृतीयक स्रोत कौन से हैं? पहला है आपका ए दिया गया है world list of social science periodicals UNESCO, world list of social science periodical UNESCO. Option B the Europa world of learning, the Europa world of learning. Option C advances in electrical and computer engineering. D है आपका करंट कंटेंट, करंट कंटेंट। तो नीचे आपको दिया गया choose the correct answer from the option given below. नीचे दिए गए विकल्पों में से क्या आपको सही उत्तर चुनना है, सही उत्तर क्या आपको चुनना है। तो आपका जो दिया गया है क्वेश्चन नंबर टेन, इसमें आपकी जो स्टेटमेंट है कौन कौन सी सही है आपकी, कौन कौन सी आपकी स्टेटमेंट सही है। तो इसमें आपका जो world list of social science periodicals UNESCO है तो ये आपकी सही है। देन आपकी है the Europa world of learning, यानी कि ए और बी स्टेटमेंट क्या आपकी दोनों की दोनों सही है, ए और बी आपकी करेक्ट है, ए बी करेक्ट होगी इसकी, ए बी क्या है करेक्ट है। तो ये दोनों क्या आपकी सही है, पहली यानी ए और बी इसकी सही स्टेटमेंट होगी।
जो तृतीयक, जो सूचना के तृतीयक स्रोत कौन से आपके ए और बी है, यानी world list of social science periodicals और the Europa world of learning, ये सूचना के क्या है, तृतीयक स्रोत है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं अब हम। नेक्स्ट आपको दिया गया, नेक्स्ट पेज पर ही आपका दिया गया, तो ए बी आपको कौन सा ऑप्शन में दिया, ऑप्शन ए आपका ए एंड बी ओनली, केवल ए और B, option B A and C only, केवल ए और C, option C B, B and D only, केवल बी और डी। नेक्स्ट है आपका सी एंड डी ओनली, केवल सी और डी। तो कौन कौन सी स्टेटमेंट आपकी सही थी, ए और बी आपकी सही थी। तो क्वेश्चन टेन का ऑप्शन है आपका राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया गया है क्वेश्चन नंबर इलेवन। क्वेश्चन नंबर इलेवन आपका है which one of the following is the special feature in the evaluation criteria of maps and atlas atlases. निम्नलिखित में से मैप एवं एटलस के मूल्यांकन मापदंड की प्रमुख विशेषता कौन सी है? क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है मैप और एटलस के मूल्यांकन मापदंड की जो प्रमुख विशेषता है, आपकी जो प्रमुख विशेषता है, स्पेशल फीचर है, वो कौन सी है? ऑप्शन ए आपका है synthetic serve, synthetic search, option B, option ये सर्च आपका सिंथेटिक क्या है आपका सर्च। नेक्स्ट है आपका option B grid system, option C citation, option D, option D क्या आपका क्रेडिबिलिटी ऑफ द पब्लिशर। तो पब्लिशर की क्रेडिबिलिटी, तो बताइए प्रमुख जो विशेषता आपका स्पेशल जो फीचर है वो कौन सा स्पेशल फीचर आपका ग्रेड सिस्टम, स्पेशल सिस्टम है जो आपका है ग्रेड सिस्टम, इसका स्पेशल फीचर है। क्वेश्चन इलेवन का ऑप्शन बी राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। क्वेश्चन ट्वेल्व आपका दिया गया जयपुर राजस्थान की जलवायु के बारे में जानने के लिए उपयुक्त संदर्भ स्रोत क्या है? उपयुक्त संदर्भ स्रोत क्या है? जो जयपुर है राजस्थान है, यानी जो जयपुर है वो कहाँ है? राजस्थान में है। उसकी जो जलवायु के बारे में, जलवायु के बारे में जानने के लिए उपयुक्त जो संदर्भ जो स्रोत है आपका सोर्स है वो कौन सा है? Option A globe, option B compass, option C map. Option C क्या आपका मैप हो गया। Option D gazetteer, option D आपका गजेटियर। ये क्वेश्चन आपका ट्वेल्व जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर आपको जयपुर या राजस्थान की जलवायु के बारे में इंफॉर्मेशन यानी कुछ जानना है तो उसके लिए जो संदर्भ है यानी उपयुक्त जो स्रोत है, सोर्स है, जो आप उसकी राजस्थान की जलवायु यानी जयपुर की जलवायु जान सके तो वो क्या है, तो इसका जो राइट आंसर आपका गजेटियर। क्वेश्चन ट्वेल्व का ऑप्शन डी गजेटियर इसका राइट आंसर है। गजेटियर क्या है इसका राइट आंसर है। तो गजेटियर से आप क्या जान सकते हैं, उसकी जलवायु जान सकते हैं। इस पर किसी जो गजेटियर है आमतौर पर किसी देश या क्षेत्र या महाद्वीप की भौगोलिक बनावट इसकी जानकारी आपको पता चल जाएगी। तो ये गजेटियर का प्रथम बार जो प्रकाशन हुआ था वो कब हुआ था? गजेटियर का जो पहली बार प्रकाशन हुआ था, यानी कि पहली बार प्रकाशन कब हुआ था? गजेटियर का एक क्वेश्चन आपसे पूछ सकते हैं, पहली बार प्रकाशन किसका? पहली बार जो प्रकाशन था गजेटियर का वो कब हुआ था? तो गजेटियर का जो प्रकाशन हुआ था पहली बार 1775 में, 1775 में कहाँ पर? लंदन में। 1775 में लंदन में गजेटियर का प्रकाशन हुआ था। किसके द्वारा? अगर आपसे पूछ ले कि गजेटियर का जो प्रकाशन हुआ था किसके द्वारा हुआ था? आपका मैक मिलियन के द्वारा, मैक मिलन के द्वारा हुआ था। तो मैक मिलन के द्वारा इसका प्रकाशन किया गया था। किसका? गजेटियर का जो प्रकाशन था आपका 1775 में लंदन में मैक मिलन के द्वारा किया गया था, मैक मिलन के द्वारा किया गया था। इसके जो संपादक था, जिसके इसके जो गजेटियर है इसके जो संपादक थे वो कौन थे? जॉन पैक्सटन। जॉन पैक्सटन इसके संपादक थे। जॉन पैक्सटन, जॉन पैक्सटन इसके क्या थे? संपादक थे। जॉन आपके जो जॉन है पैक्सटन, जॉन पैक्सटन इसके क्या थे? जॉन पैक्सटन इसके संपादक थे, संपादक थे, क्या थे? संपादक थे। क्वेश्चन 12 का ऑप्शन डी आपका राइट आंसर है। इसके जो संपादक थे वो आपको बता दिया गया, जॉन पैक्सटन थे। चलिए इतना ही आपके लिए काफ़ी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अब हम क्वेश्चन 12 का ऑप्शन डी आपका राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया गया क्वेश्चन नंबर 13। क्वेश्चन नंबर 13 अब आपका annual publication listing a set of events forthcoming in the next year is known as. अगले वर्ष में होने वाली घटनाओं के समुच्चय का तालिकाकरण करने वाला वार्षिक प्रकाशन कहलाता है। अगले वर्ष में होने वाली घटनाओं का, घटनाओं के समुच्चय का जो तालिकाकरण करने वाला जो वार्षिक प्रकाशन है वो कहलाता है। ऑप्शन है आपका एल्मेनिक पंचांग, अल्मानक, ऑप्शन बी ईयर बुक शब्दकोश, ऑप्शन सी डायरेक्टरी निर्देशिका, ऑप्शन डी हैंडबुक नियमावली पुस्तिका हैंडबुक। तो क्वेश्चन 13 में आपसे पूछा गया था अगले वर्ष में जो होने वाली घटनाओं के जो समुच्चय का जो तालिकाकरण करने वाला जो वार्षिकी प्रकाशन है वो क्या कहलाता है? तो वार्षिकी प्रकाशन जो आपका कहलाता है अल्मानिक पंचांग कहलाता है। क्वेश्चन 13 का ऑप्शन है एल्मेनिक पंचांग कहलाता है।
जो आपका ईयर बुक है, ईयर जो आपका एल्मेनिक हो गए वो तो अगले साल में जो घटना होगी यानी समुच्चयकरण यानी तालिकरण करने वाला जो प्रकाशन है वो आपका एल्मेनिक होगा। और जो आपका ईयर बुक होता है, ईयर बुक आपका होता है वार्षिक ईयर बुक यानी कि शब्दकोश आपका जो दिया गया है शब्दकोश, शब्दकोश क्या है? जो आपका ईयर बुक है आपका वो प्रतिवर्ष क्या है प्रकाशित होने वाली पुस्तकों का एक प्रकार है। तो प्रतिवर्ष जो पुस्तक प्रकाशित होगी उनका एक प्रकार है। और जो आपकी डायरेक्टरी है, डायरेक्टरी ये निर्देशिका आपका है, डायरेक्टरी क्या है आपका निर्देशिका है। तो निर्देशिका क्या होती है, एक प्रकार की क्या है आपकी फाइल सिस्टम है, फाइल सिस्टम। ये क्या है आपके जो डायरेक्ट निर्देशिका होती है ये फाइलों को संबंधित फाइलों को संग्रहित करके रखती है। और हैंडबुक आपका एक प्रकार का संदर्भ कार्य है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन थर्टीन का ऑप्शन है आपका राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका question number fourteen, question number fourteen आपका दिया गया what is epilogue in a thesis. किसी शोध प्रबंध में उपसंहार क्या है? किसी शोध प्रबंध में उपसंहार पूछा गया है तो उपसंहार क्या है? ऑप्शन ए फर्स्ट चैप्टर पहला अध्याय, ऑप्शन बी फाइनल चैप्टर अंतिम अध्याय, ऑप्शन सी टाइटल पेज आख्या पृष्ठ, ऑप्शन डी अपेंडिक्स परिशिष्ट। तो बताइए किसी शोध प्रबंध में जो उपसंहार है वो क्या है? तो उप जो संहार है वो आपका क्या है? फाइनल चैप्टर अंतिम अध्याय, अंतिम अध्याय है आपका जो एपिलोगी, एपिलोगी है वो क्या है आपका एपिलोगी, इसमें क्या है आपका फाइनल चैप्टर है, अंतिम अध्याय है। किसी जो अंतिम उपसंहार है वो क्या है आपका अंतिम अध्याय है। जो पहला अध्याय होता है वो क्या है आपका इंट्रोडक्शन, फर्स्ट जो आपका पहला अध्याय होता है, पहला अध्याय परिचय क्या होगा आपका इंट्रोडक्शन होगा। पहला अध्याय क्या होगा इंट्रोडक्शन है। टाइटल पेज फर्स्ट होता है और जो अपेंडिक्स होता है आपका परिशिष्ट होता है। अपेंडिक्स क्या है आपका परिशिष्ट, जो मेन पार्ट थ्री अर्थात यानी सप्लीमेंट्री मटेरियल का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन होगा आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। क्वेश्चन फिफ्टीन आपका दिया गया व्हाट इज पेटेंट. एक शब्द क्या है, आपको एक शब्द पूछा गया है तो जो एक शब्द है वो क्या है, पेटेंट क्या है, पेटेंट क्या है। Option A an agreement to the government for any purpose, किसी भी प्रयोजन के लिए सरकार से किया गया अनुबंध। Option B डॉक्यूमेंट ऑफ द library, पुस्तकालय का प्रलेख। Option C an agreement between the inventor producer and the government for his invention product, आविष्कारकर्ता उत्पादनकर्ता के द्वारा उनके आविष्कार उत्पादन के लिए सरकार से अनुबंध। Option D an agreement between the library and publisher, प्रकाशकर्ता एवं पुस्तकालय के मध्य अनुबंध। जो क्वेश्चन में पूछा गया आपका, आपसे क्वेश्चन फोर फिफ्टीन में पेटेंट पूछा गया है, जो एक सब है वो क्या है, तो पेटेंट क्या होगा, पेटेंट आपका है an agreement between the inventor producer and the government for his invention product, आविष्कारकर्ता उत्पादनकर्ता के द्वारा उनके आविष्कार उत्पादन के लिए सरकार से अनुबंध। क्वेश्चन फिफ्टीन का ऑप्शन सी क्या आपका राइट आंसर है। जो ये आता है, ये क्या आता है आपका, ये जो आपका एक शब्द है इसके जो आविष्कार के क्या है लिए सरकार से अनुबंध है। यह क्या आपका एक प्राथमिक सूचना स्रोत के किसके अंतर्गत आता है आपका, ये प्राइमरी यानी कि प्राथमिक सूचना स्रोत के अंतर्गत आता है। किसके, प्राथमिक जो सूचना स्रोत है उसके अंतर्गत आएगा। किसके, अगर आपसे पूछने लगे जो एक सब है यानी कि एक सब है वो किसके अंतर्गत आता है, तो ये आपका आता है प्राथमिक सूचना स्रोत के अंतर्गत आता है। क्वेश्चन फिफ्टीन का ऑप्शन सी आपका राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया गया question sixteen, what is रिफेटिवनी journal, what is रिफेटिवनी जर्नल। तो रिफेटिवनी जर्नल क्या है, रिफेटिवनी जर्नल क्या है। ऑप्शन ए एब्स्ट्रैक्टिंग पीरियोडिकल सारकरण पत्रिका, ऑप्शन बी इंडेक्सिंग पीरियोडिकल अनुक्रमणीकरण पत्रिका, ऑप्शन सी ट्रांसलेटेड पीरियोडिकल अनुवादित पत्रिका, ऑप्शन डी रिपोग्राफिक पीरियोडिकल अनुकृतिकरण पत्रिका। तो जो क्वेश्चन सिक्सटीन में आपसे पूछा गया है जो रिफेटिवनी जर्नल है वो क्या है आपका, तो जो रिफेटिवनी जर्नल है वो क्या है, रिफेटिवनी जर्नल आपकी एब्स्ट्रैक्टिंग पीरियोडिकल है, सारकरण पत्रिका है। क्वेश्चन सिक्सटीन का ऑप्शन ए राइट है। क्वेश्चन सिक्सटीन का ऑप्शन ए यानी कि एब्स्ट्रैक्टिंग पीरियोडिकल सारकरण पत्रिका इसका राइट होगा। जो इन्हें जो प्रकाशित करते हैं, जो इन्हें जो प्रकाशित करता है आपका क्या, जो रिफ्रेनिटी जर्नल है यानी रिव्यू जर्नल है, इसे क्या बोल सकते हैं आपका, इसका जो दूसरा है आपको क्या दे सकते हैं, रिव्यू जर्नल भी आपको दे सकते हैं। क्या लिखा हुआ मिल सकता है आपको, रिव्यू जर्नल भी यहाँ पर मिल सकता है। क्या मिल सकता है, रिव्यू जर्नल भी आपने मिल सकता है, लिखा हुआ क्या रिव्यू जर्नल भी आपको मिल सकता है। तो रिव्यू जर्नल क्या है आपका, ये भी रिफेटिवनी या फिर रिव्यू जर्नल आपको मिल सकता है।
इन्हें ज़्यादातर क्या प्रकार कौन प्रकाशित करता है आपका, जो इन्हें ज़्यादातर जो प्रकाशित करता है आपका विनिटी, यानी कि विनीति इसको प्रकाशित करता है। कौन पब्लिश करेगा? विनीति इसको पब्लिश करता है, ये भी आपने पता होना चाहिए। क्वेश्चन 16 का ऑप्शन है आपका राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 17। क्वेश्चन 17 आपका दिया गया है। क्वेश्चन 17 में पूछा गया abstracting periodicals, abstracting periodicals are which type of source. सारकरण जो पत्रिका है वो किस तरह का स्रोत है? आपको बताना है ये स्रोत किस तरह का है, किस तरह का स्रोत है, किस तरह का सोर्स है। ऑप्शन ए प्राइमरी सोर्स प्राथमिक स्रोत, ऑप्शन बी सेकेंडरी सोर्स द्वितीयक स्रोत, ऑप्शन सी टर्सरी सोर्स तृतीयक स्रोत, option D code of practice अभ्यास संहिता, अभ्यास संहिता। तो क्वेश्चन 17 में आपसे पूछा गया abstracting periodicals are which type of source. सारकरण जो पत्रिका होती है वो किस तरह का स्रोत है? तो किस तरह का स्रोत है आपका? सेकेंडरी सोर्स है, आपका द्वितीयक स्रोत है। क्वेश्चन 17 का ऑप्शन बी राइट है। क्वेश्चन 17 और आपका जो प्राइमरी सोर्स में आता है, प्राइमरी सोर्स में क्या आएगा आपका? पीरियोडिकल आएगा, पीरियोडिकल हो गया आपका, रिसर्च हो गया, रिसर्च, रिसर्च है और रिपोर्ट है आपका जो आपका प्राइमरी में है, कॉन्फ्रेंस है, कॉन्फ्रेंस हो गया आपका, प्रोसीडिंग हो गया, प्रोसीडिंग है आपका, फिर आपका पेटेंट है, क्या है पेटेंट आपका दिया गया है, स्टैंडर्ड हो गया, स्टैंडर्ड्स, ट्रेड है, ट्रेड और आपका लिटरेचर होगा, ट्रेड लिटरेचर है आपका। और अभी आपने देखा था थेरेसिस, जो आपका थेरेसिस था वो भी क्या था, प्राइमरी था। तो ये क्या देखा आपने, जो प्राइमरी सोर्स होते हैं वो कौन कौन से होते हैं आपका, पीरियोडिकल होगा, रिसर्च होगा, रिपोर्ट हो गया, कॉन्फ्रेंस प्रोसीडिंग हो गया, पेटेंट हो गया, स्टैंडर्ड हो गया, ट्रेड लिटरेचर, थेसिस, ये सभी आपके प्राथमिक स्रोत होते हैं, प्राइमरी सोर्स होते हैं। नेक्स्ट आपका सेकेंडरी सोर्स, सेकेंडरी सोर्स में आपका कौन कौन सा होता है, इंडेक्सिंग सर्विसेज, जो आपका सेकेंडरी सोर्स है। सेकेंडरी सोर्स में कौन कौन सा आएगा, आएगा आपका, तो चलिए सेकेंडरी सोर्स अब देखते हैं। सेकेंडरी सोर्स में कौन कौन सा है आपका, इंडेक्सिंग, इंडेक्सिंग हो गया आपका, इंडेक्सिंग सर्विसेज हो गया, एब्स्ट्रैक्टिंग हो गया आपका। एब्स्ट्रैक्टिंग अभी आपने देखा जो ये आता है ये आपका सेकेंडरी सोर्स में आता है। फिर आपका review of progress, review of progress हो गया, रिव्यू ऑफ प्रोग्रेस हो गया, रेफरेंस जो वर्ड्स होते हैं, रेफरेंस वर्ड्स वर्क्स आपका क्या है, ये भी आपका सेकेंडरी सोर्स में आएगा। ट्रीटी जो आपका ट्रीटीज होता है ये भी क्या आपका सेकेंडरी में आएगा। और मोनो, मोनोग्राफ्स, हो गया, ये भी आपका इसमें आता है। और जो टेक्स्ट बुक होगा आपका ये भी सेकेंडरी सोर्स में आता है। तो ये सभी क्या आपके सेकेंडरी सोर्स है, सेकेंडरी सोर्स है यानी कि द्वितीयक स्रोत है आपका। चलिए नेक्स्ट आपका है जो आपका टर्सरी, जो टर्सरी सोर्स है उसे देखते हैं। तो टर्सरी सोर्स में क्या आएगा आपका, ईयर बुक है, ईयर बुक आपका दिया गया है, डिक्शनरी हो गया एंड डिक्शनरी हो गया आपका, डिक्शनरी हो गया, बिब्लियो डिक्शनरी, बिब्लियोग्राफिक्स भी डिक्शनरी, बिब्लियोग्राफिक्स हो गया आपका, location list, location list of periodicals, location list of periodicals हो गया, लिस्ट ऑफ क्या हो गया आपका। नेक्स्ट आपका list of indexing, list of indexing हो गया आपका। एंड फिर आपका दिया गया एब्स्ट्रैक्टिंग, एब्स्ट्रेसिंग सर्विस हो गया, गाइड हो गया आपका, लिस्ट ऑफ रिसर्च हो गया, लिस्ट ऑफ रिसर्च आपका दिया गया है, list of research in progress, progress हो गया। फिर आपका है guide to professional, guide to professional organisation. ये सभी क्या आपका टर्शरी में। अभी आपने देखा प्राइमरी में आपको क्या क्या दिया गया, सेकेंडरी में क्या है और टर्शरी में क्या है, एक बार फिर से आपको रिकॉल कराया जाएगा। नेक्स्ट जो आपको दिया गया प्राइमरी सोर्स में आपको दिया गया था periodicals, research report, conference proceeding, patent standard, trade literature, thesis, ये सभी क्या थे आपके प्राइमरी सोर्स है, प्राथमिक स्रोत है। नेक्स्ट आपका सेकेंडरी स्रोत यानी कि द्वितीयक स्रोत, तो इसमें क्या क्या आपका इंडेक्सिंग सर्विसेज है, abstracting service, review of progress, reference works होगा, थेसिस होगा, मोनोग्राफ्स हो गया और टेक्स्ट बुक, ये सभी आपके सेकेंडरी सोर्स है, द्वितीयक स्रोत है। नेक्स्ट आपका है टर्सरी सोर्स यानी तृतीयक स्रोत। तो जो तृतीयक स्रोत होते हैं इसमें क्या क्या आपका ईयर बुक है, डिक्शनरी, बिब्लियोग्राफीज है, लोकेशन लिस्ट ऑफ पीरियोडिकल्स है, लिस्ट ऑफ इंडेक्सिंग है, एब्स्ट्रैक्टिंग सर्विस है, गाइड है आपका, list of research in progress है, गाइड टू प्रोफेशनल ऑर्गेनाइजेशन, ये सभी क्या थे आपके टर्सरी सोर्स थे। तो क्वेश्चन जो आपका 17 में आपसे पूछा गया था, सारकरण जो पत्रिका है वो किस तरह का स्रोत है आपका, सेकेंडरी सोर्स है यानी कि द्वितीयक स्रोत है। क्वेश्चन 17 का ऑप्शन भी आपका राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 18। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्वेश्चन 18 दिया गया है, articles published in research journal are, शोध पत्रिका में प्रकाशित जो लेख है, जो शोध पत्रिका है उसमें जो प्रकाशित लेख है वो कौन सा होगा, यानी कि articles published in research journal arts, journals are. तो बताइए जो शोध पत्रिका है उसमें जो प्रकाशित लेख है वो कौन सा है। ऑप्शन है आपका रेफरेंस सोर्स, संदर्भ स्रोत, ऑप्शन बी सेकेंडरी सोर्स द्वितीयक स्रोत, ऑप्शन सी प्राइमरी सोर्स प्राथमिक स्रोत, ऑप्शन डी टर्सरी सोर्स तृतीय स्रोत। तो बताना है आपको जो शोध पत्रिका होती है उसमें जो प्रकाशित जो लेख है वो कौन सा होगा। तो प्रकाशित जो लेख होता है आपका वो कौन सा होगा, प्राइमरी सोर्स होगा, प्राथमिक स्रोत होगा। क्वेश्चन 18 का क्या है, ऑप्शन सी आपका राइट है। क्वेश्चन 18 का ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, प्राइमरी स्रोत होगा, प्राइमरी यानी प्राथमिक सूचना स्रोत है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन होगा क्वेश्चन नंबर 19। क्वेश्चन नंबर 19 आपका दिया गया है। क्वेश्चन 19 में पूछा गया है which of the following is not a documentary information source. निम्न में से कौन सा परलेखीय सूचना स्रोत नहीं है। निम्न में से कौन सा परलेखीय सूचना स्रोत नहीं है, आपको बताना है कौन सा क्या नहीं है कि not a documentary information source. एक जो आपका परलेखीय जो सूचना स्रोत नहीं है, यानी कि तीन इसमें परलेखीय सूचना स्रोत हो गए, जो नहीं है आपको वो देखना है। तो नहीं है पूछा गया है। ऑप्शन ए आपका रिसर्च मोनोग्राफ शोध विनिबंध, ऑप्शन बी रिसर्च रिपोर्ट शोध प्रतिवेदन, ऑप्शन सी कॉन्फ्रेंस पेपर सम्मेलन पत्र, ऑप्शन डी यूनिवर्सिटी विश्वविद्यालय। तो बताइए जो आपका स्रोत नहीं है किसका परलेख्य सूचना स्रोत नहीं है, तो वो कौन सा आपका यूनिवर्सिटी यानी विश्वविद्यालय आपका सूचना स्रोत नहीं है। डॉक्यूमेंट्री इंफॉर्मेशन सोर्स कौन सा नहीं है आपका, यूनिवर्सिटी नहीं है, विश्वविद्यालय नहीं है। बाकी के जो दो आप तीन आपको दिए गए, तीनों के तीनों क्या आपके परलेखीय सूचना स्रोत है। क्या है आपके परलेखीय सूचना स्रोत है। कौन कौन से आपके रिसर्च मोनोग्राफ्स हो गए आपका शोध विनिबंध, और बी आपका दिया गया रिसर्च रिपोर्ट शोध प्रतिवेदन, सी आपका कॉन्फ्रेंस पेपर सम्मेलन पत्र, तीनों के तीनों आपके क्या है डॉक्यूमेंट्री इंफॉर्मेशन सोर्स है, और जो नहीं है वो आपका यूनिवर्सिटी है, विश्वविद्यालय है। तो क्वेश्चन 19 का ऑप्शन डी आपका राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन है अब आपका क्वेश्चन नंबर 20। क्वेश्चन 20 आपका दिया गया। क्वेश्चन 20 में पूछा गया असर्शन है आपका according to the third law of librarianship given by Michael Gorman we need to use technology intelligently to enhance service. अभिकथन है आपका माइकल गोरमैन द्वारा दिए गए पुस्तकालय अध्यक्षता के तृतीय नियम के अनुसार हमें सेवा बढ़ाने के लिए प्रौद्योगिकी का समझदारी से क्या करना है, उपयोग करना चाहिए। रीजन है इसका technology is used to solve problems and improve services and achieve cost effectiveness rather than adopted for its own sake, for its own sake. चलिए नेक्स्ट आपका रीजन दिया गया है, यानी आपका कारण दिया गया है।
ये आपका कारण है, कारण में दिया गया आपका प्रौद्योगिकी को समस्याओं का हल करने तथा स्रोतों को सुधारने तथा लागत प्रभावशीलता प्राप्त करने हेतु उपयोग किया जाता है, बजाय उसके अपने लिए उसे अपनाने के। तो इसका जो कोर्स आपको दिया गया आपको बताना है, जो असेशन आपने अभी कथन देखा, रीजन देखा, कारण देखा, तो इसके अकॉर्डिंग आपका कौन सा सही होगा। तो क्या सही है आपका, इसके अकॉर्डिंग आपका जो सही है यानी कि दोनों के दोनों, यानी ए और आर दोनों क्या आपके सत्य है, ट्रू है। क्वेश्चन ट्वेंटी का चलिए देखते हैं कौन से ऑप्शन में आपको दिया गया। ऑप्शन है आपका A is true but R is false, A सत्य है और आर क्या है, असत्य है। Option B both A and R are true but R is not correct explanation of A, A और आर दोनों सत्य है परंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं है। Option C both A and R are false, A और आर दोनों असत्य है। Option D both A and R are true, A और आर दोनों क्या आपके सत्य है। तो क्वेश्चन जो आपने ट्वेंटी देखा था इसका राइट आंसर क्या था आपका, ऑप्शन डी। तो आपका ट्वेंटी इसका राइट आंसर क्या था, आपने अभी देखा ए और आर दोनों क्या थे आपके सत्य थे। तो क्वेश्चन ट्वेंटी का ऑप्शन डी आपका राइट है, यानी कि असर्शन और आपका जो असर्शन आपका और रीजन दिया गया था ए आर आपके जो दोनों दिए गए थे अभिकथन और कारण दोनों के दोनों आपके सत्य है, दोनों के दोनों ट्रू है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब अब नेक्स्ट क्वेश्चन होगा आपका question number twenty one. Question number twenty one आपका दिया गया है arrange the following according to their year of first publication. निम्नलिखित को प्रथम प्रकाशित क्रम के अनुसार आपको लिखना है। तो निम्नलिखित को क्या करना है आपको, जो प्रथम प्रकाशित यानी कि फर्स्ट पब्लिकेशन के अकॉर्डिंग आपको इन्हें अरेंज करना है, क्रम में व्यवस्थित करना है। तो इनके यानी कि जो कौन पहले पब्लिश हुआ था उस अकॉर्डिंग क्या करना है आपको, इन्हें अरेंज करना है, एक क्रम में आपको लगाना है। ऑप्शन ए आपका जो आपका पहला दिया गया इंसाइक्लोपीडिया ब्रिटेनिका, सेकंड आपका दिया गया इंसाइक्लोपीडिया अमेरिकना, ऑप्शन तीसरा आपका encyclopedia of library and information science, encyclopedia of library and information science. Next आपका दिया गया फोर्थ पर MC McGraw-Hill encyclopedia of science and technology. ये आपका चारों दिया गया क्वेश्चन ट्वेंटी वन था। तो इसका जो आपको क्या इसे आपका जो पब्लिकेशन है यानी ईयर के अकॉर्डिंग कौन सा पहले क्या अरे आपका पब्लिश हुआ है, पब्लिकेशन है, उसके अकॉर्डिंग क्या करना है आपको अरेंज करना है, इनकी ईयर के अकॉर्डिंग आपको अरेंज करना था। तो पहले क्या आपका, पहले जो आपका दिया गया है इंसाइक्लोपीडिया ब्रिटेनिका, पहले होगा आपका जो ईयर वाइज पहले सेकंड नंबर यानी कि इंसाइक्लोपीडिया ब्रिटेनिका इसका होगा, यानी ये पहला है आपका पहला इंसाइक्लोपीडिया ब्रिटेनिका। नेक्स्ट आपका इंसाइक्लोपीडिया अमेरिकना, अमेरिकना। फिर है नेक्स्ट आपका नेक्स्ट पे क्या आपका मैको McGraw encyclopedia science and technology, ये आपका फोर्थ होगा। नेक्स्ट आपका, नेक्स्ट पे क्या होगा आपका, नेक्स्ट पे आपका दिया गया encyclopedia of library and information science, ये थर्ड, यानी कि पहले जो पब्लिश हुआ है आपका पब्लिकेशन है वो कौन सा है आपका, पहला पब्लिकेशन है आपका इंसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका। नेक्स्ट आपका इंसाइक्लोपीडिया अमेरिकाना। नेक्स्ट आपका McGraw encyclopedia of science and technology. फिर नेक्स्ट होगा आपका encyclopedia of library and information science. तो क्वेश्चन जो 21 है इसका जो अरेंजमेंट आपका बनता है वो कैसा बनता है, फर्स्ट सेकंड फोर्थ थर्ड, इस तरह ये अरेंज हुए हैं। तो ईयर वाइज कैसे आपके फर्स्ट सेकंड फोर्थ थर्ड क्या आपका सीक्वेंस बनता है। चलिए देखते हैं कौन से ऑप्शन में आपको ये सीक्वेंस दिया गया है। नेक्स्ट पेज पर चलते हैं। कोर्स आपको अवेलेबल, कोर्स आपको दिया गया है, कोर्स आपका दिया गया है। तो आपका जो था ऑप्शन है आपका fourth first first second, option B fourth third है ये आपका फोर्थ थर्ड फर्स्ट सेकंड। फिर बी ऑप्शन में आपका दिया गया first second fourth third, option C third first fourth second, option D second fourth first third. ये आपका अरेंजमेंट दिया गया, सीक्वेंस आपको दिया गया क्वेश्चन 21 का। तो आपका जो सीक्वेंस था वो क्या था, फर्स्ट सेकंड फोर्थ थर्ड, तो ये आपको ऑप्शन बी में मिला। तो क्वेश्चन 21 का ऑप्शन बी राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन होगा आपका क्वेश्चन नंबर 23। क्वेश्चन नंबर 23 आपका दिया गया, क्वेश्चन 23 में पूछा गया है लिस्ट, जो आपको क्वेश्चन 23 में क्या आपका मैच करना है, मिलान आपको करना है, सुमेलित करना है। आपको दो सूची दी गई है, लिस्ट फर्स्ट और लिस्ट सेकंड, यानी सूची फर्स्ट और सूची सेकंड आपको दी गई है, इनका आपको मिलान करना है। सूची फर्स्ट का सूची सेकंड के साथ, यानी लिस्ट फर्स्ट और लिस्ट सेकंड का आपको मिलान करना है, मैच करना है। पहला आपका दिया गया, पहला क्या आपका विटेकर, पहला जो आपका दिया गया विटेकर एलमेनिक, एलमनेक, तो इसका जो मिलान करना है आपको, इसका मिलान किससे होगा आपका एस्ट्रोनिकल, एस्ट्रोनिकल सूचना या एस्ट्रोनिकल इंफॉर्मेशन होगा। फिर आपका, फिर नेक्स्ट क्या आपका अल्रिच इंटरनेशनल पीरियोडिकल डायरेक्टरी, इसका जो आपका बनेगा, इसका क्या बनेगा आपका पब्लिशर्स वीकली का आरंभिक वर्ष, इसका फर्स्ट है आपका year of starting Publishers Weekly. Next आपका दिया गया सी पर national union catalogue of scientific serials in India, in India. तो जो आपका सी है इसका क्या बनता है आपका library जर्नल के खंड 50 की उपलब्धता, यानी availability of fifth fifty of library journal. Next आपका डी है डाटा इंडिया, डेटा इंडिया आपका दिया गया, तो डेटा इंडिया का आपका बनता है न्यू इंफॉर्मेशन ऑन डिस Continuity of New Encyclopaedia Britannica, New Encyclopaedia Britannica के स्थगन का समाचार, स्थगन का क्या समाचार। तो ये क्या आपके अरेंजमेंट बनी, तो इसका जो बनेगा आपका सीक्वेंस, सीक्वेंस क्या बना आपका फोर्थ, फोर्थ हो गया, फर्स्ट हो गया, सेकंड और थर्ड। ये क्या आपके सीक्वेंस बनता है। क्वेश्चन 22 का जो सीक्वेंस बना आपका कौन सा बना, फोर्थ, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड। चलिए नेक्स्ट पेज पर देखते हैं। अब हम नेक्स्ट पेज पर आपको कोड्स दिया गया। नेक्स्ट पेज पर क्या आपको कोड दिया गया, ऑप्शन है आपका fourth, first, second, third, option B second, fourth, first, third, option C third, second, first, fourth, option D first, fourth, second, third. ये चारों आपको ऑप्शन दिए गए ए बी सी डी करके। इसका जो सीक्वेंस आपका बना था क्वेश्चन 22 का, कौन सा सीक्वेंस था आपका, फोर्थ, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, जो कि आपको ऑप्शन ए में दिया गया है। तो क्वेश्चन 22 का ऑप्शन है आपका राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा आपका क्वेश्चन नंबर 23। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका क्वेश्चन नंबर 23 आपका दिया गया। क्वेश्चन 23 में पूछा गया the process of surrogating, repacking and compaction of the primary literature that result in creation of secondary journals is. प्राथमिक साहित्य के प्रतिनिधित्व, रैपेकिंग और संक्षिप्तीकरण की प्रक्रिया जिसके परिणाम स्वरूप द्वितीयक जर्नल्स का सर्जन होता है, तो वह है, तो वो क्या है आपसे पूछा गया। जो प्राथमिक साहित्य के प्रतिनिधित्व, रैपेकेजिंग और संक्षिप्तीकरण की जो प्रक्रिया है जिसके परिणाम स्वरूप जो द्वितीयक जर्नल्स का सर्जन होता है, तो वह है, वह पूछा गया है जिसका क्या होता है परिणाम स्वरूप जो द्वितीयक जर्नल्स का क्या किया गया है सर्जन किया जाता है, सर्जन होता है, तो वह क्या है। ऑप्शन है आपका electronic journals, option B house journal, option C newsletter, option D abstracting and indexing periodicals, आवधिक प्रकाशनों का सारकरण और अनुक्रमणीकरण। तो बताइए वह क्या है, तो वह जो आपका है वह क्या है आपका एब्स्ट्रैक्टिंग एंड इंडेक्सिंग पीरियोडिकल, आवधिक प्रकाशनों का सारकरण और अनुक्रमणीकरण। तो क्वेश्चन 23 का ऑप्शन डी आपका राइट है। ये क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन 23 आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका क्वेश्चन नंबर 24। क्वेश्चन 24 आपका दिया गया in how many part has the New Encyclopaedia Britannica been published. New Encyclopaedia Britannica को कितने भागों में क्या किया गया प्रकाशित किया गया है। जो आपका न्यू इंसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका है उसे कितने भागों में क्या किया गया है प्रकाशित किया गया है। आपको बताना है कितने भागों में प्रकाशित किया गया है। ऑप्शन है आपका फोर्थ पार्ट चार भाग, ऑप्शन बी थ्री पार्ट तीन भाग, ऑप्शन सी सिक्स पार्ट छः भाग, ऑप्शन डी फाइव पार्ट पाँच भाग। तो बताइए जो न्यू इंसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका है उसको कितने भागों में प्रकाशित किया गया है, कितने भागों में प्रकाशित किया गया है। तो कितने भागों में प्रकाशित किया गया है? तीन भागों में प्रकाशित किया गया है, थ्री पार्ट्स में प्रकाशित किया गया है, पब्लिश किया गया। कितने पार्ट में? थ्री पार्ट्स में पब्लिश किया गया है। तो कौन कौन से वे पार्ट है? क्वेश्चन 24 का ऑप्शन भी, यानी तीन पार्ट में तो क्या किया गया, उन्हें पब्लिश किया गया, तीन भागों में प्रकाशित किया गया है। तो पार्ट कौन कौन से आपका? पहला जो पार्ट होगा, पहला पार्ट क्या है आपका? माइक्रोपीडिया। जो माइक्रोपीडिया है आपका क्या, जो आपका माइक्रोपीडिया है, माइक्रोपीडिया, तो माइक्रोपीडिया में बारह खंड, कितने खंड है? बारह खंड में व्यवस्थित है, बारह खंड में अरेंज किया गया, बारह खंड में है, इसमें बारह खंड आपको है, जिसमें क्या, और नेक्स्ट आपका दिया गया है, इसे कहा क्या कहा जाता है? जो माइक्रोपीडिया आपका, जिसमें बारह खंड आपके व्यवस्थित है, लगभग कितने एक लाख तथ्यपूर्ण लेख, कितने लाख, कितने लेख समाहित है, कितने लेख इसमें हो गए? एक लाख, कितने? एक लाख जो है इसमें एक लाख जो लेख सम, एक लाख लेख है, एक लाख लेख है, इसे जो कहा जाता है, ये खंड जो होता है इसे किसे व्यवस्थित, इसे क्या कहा जाता है? रेडी रेफरेंस एंड इंडेक्स, इसे आपका कहा जाएगा। इस खंड को, यानी माइक्रोपीडिया में जो बारह खंड होते हैं जिसमें एक लाख लेख होते हैं, एक लाख लेख होते हैं, तो इस खंड को क्या कहा जाता है? Ready reference and ready reference and index कहा जाता है। क्या कहा जाता है? रेडी रेफरेंस एंड इंडेक्स कहा जाता है। ये आपका पहला था, यानी तीन पार्ट थे इसमें, तो पहला पार्ट आपका माइक्रोपीडिया है। नेक्स्ट चलिए दूसरा पार्ट अब देखेंगे, दूसरा पार्ट देखेंगे तो दूसरा क्या आपका, पहला आपका माइक्रोपीडिया था जिसमें बारह खंड थे, एक लाख लेख है इसमें, इसे कहा जाता है आपका ready reference and index. Next आपका मैक्रोपीडिया, दूसरा क्या आपका मैक्रोपीडिया है। दूसरा लेख जो दूसरा आपका पार्ट है वो क्या है, दूसरा है आपका मैक्रोपीडिया। मैक्रोपीडिया हो गया जिसमें कितने जो खंड कितने, पहले में आपके बारह खंड थे, इसमें क्या आपके सत्रह खंड है। कितने खंड हो गए? सत्रह खंड हो गए। दूसरा पार्ट में आपके सत्रह खंड दिए गए हैं। दूसरे पार्ट आपका जो दिया गया है जो आपका मैक्रोपीडिया है, दूसरा क्या है आपका मैक्रोपीडिया है। क्या है आपका मैक्रोपीडिया। मैक्रोपीडिया में आपके सत्रह खंड है। कितने खंड हो गए? सत्रह खंड आपके दिए गए हैं। तो सत्रह खंड है। यह जो है आपका, इसे क्या कहा जाता है आपका, उसे पहले को आपको रेफरेंस, रेडी रेफरेंस एंड इंडेक्स कहा जाता था, इसे कहा जाता है आपका नॉलेज इन डेप्थ। क्या कहा जाता है आपका? नॉलेज इन डेप्थ कहा जाता है। नॉलेज इन डेप्थ आपका कहा जाएगा, नॉलेज इन डेप्थ आपका कहा जाता है। क्या कहा जाता है? नॉलेज इन डेप्थ कहा जाता है।
जो आपका 1938 है, यानी कब? 1938 से, 1938 से रेगुलर यानी कि निरंतर क्या आपका प्रत्येक वर्ष क्या जो निरंतर यानी लगातार आपका हर वर्ष Britannica book of the year का प्रकाशन किया जा रहा है। क्या किया जा रहा है आपका ब्रिटेनिका, किसका? जो आपका Britannica book of the year का प्रकाशन किया जा रहा है। किसका? Britannica book of the year का जो रेगुलर प्रकाशन किया जा रहा है, बुक ऑफ द ईयर का क्या किया जा रहा है? प्रकाशन किया जा रहा है 1938 से। कब से? 1938 से। चलिए नेक्स्ट पार्ट देखेंगे। अब नेक्स्ट जो भाग है इसका वो क्या है? तीसरा जो पार्ट है वो क्या आपका प्रोपीडिया, प्रोपीडिया तीसरा आपका जो पार्ट है वो आपका प्रोपीडिया है। प्रोपीडिया में आपका दिया गया है, प्रोपीडिया में एक खंड होता है। कितना खंड होते हैं? एक खंड। प्रोपीडिया में आपका एक खंड होगा। यह जो आपका होता है मैक्रोपीडिया के मार्गदर्शन, यानी कि ये जो पार्ट होता है प्रोपीडिया, आपका प्रोपीडिया किसके मार्गदर्शक चलता है? ये आपका मैक्रोपीडिया का मार्गदर्शक है। है ये किसका? माइक्रो, जो आपका मैक्रोपीडिया उसका मार्गदर्शक है। चलिए ये आपका था। इसमें जो आपका दिया गया तीनों आपने देख लिए। माइक्रोपीडिया में 12 खंड होते हैं और मैक्रोपीडिया में आपके 17 खंड होते हैं, प्रोपीडिया में एक खंड होता है। ये आपने देखा तो 17, 12 और 13, यानी कि टोटल कितने खंड हो गए आपके? टोटल जो खंड होते हैं आपके 30 खंड। कितने टोटल जो है आपके 30 खंड होते हैं। 30 खंड आपके किस तरह डिवाइड हो रहे हैं? ये आपके कितने खंड थे? जो टोटल आपके खंड है वो कितने पार्ट है, कितने पार्ट है? तो आपके जो पार्ट है वो 30। कितने खंड हो गए? 30। इसके खंड है 30 में से 17 आपके 17, 17, 12 और 1 तीनों आपके इस तरह डिवाइड है। तो जो 12, 12 खंड किसमें आपके माइक्रोपीडिया में है, माइक्रोपीडिया है उसमें आपके कितने खंड है? 12 है। और जो 17 खंड आपके मैक्रोपीडिया में, किसमें? जो मैक्रोपीडिया, मैक्रोपीडिया में आपके कितने खंड है? 17 खंड है। और एक खंड आपका प्रोपीडिया में है। क्या है? जो एक खंड आपका दिया गया प्रोपीडिया में दिया गया है। चलिए ये आपके 17, 12 और एक क्या है आपके 30 खंड होते हैं। तो तीनों में कितने खंड है? 30 खंड होते हैं। चलिए नेक्स्ट पर चलते हैं। इसका जो राइट आंसर था आपने देखा बी, यानी 3 पार्ट्स, यानी 3 भाग इसका राइट था क्वेश्चन 24 का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा आपका? नेक्स्ट क्वेश्चन होगा क्वेश्चन नंबर 25। क्वेश्चन नंबर 25 आपका दिया गया research monograph is a form of, is a form of. तो क्वेश्चन में दिया गया था आपका इंडिया ए रेफरेंस एनुअल किसका? क्वेश्चन था आपका 25। क्वेश्चन नंबर 25 आपका दिया गया है।
क्वेश्चन नंबर 25 में आपसे पूछा गया था research monograph is a form of, तो जो रिसर्च मोनोग्राफ रूप है, तो जो रिसर्च मोनोग्राफ रूप है वो किसका है आपको पूछा गया है। जो रिसर्च मोनोग्राफ रूप है, ऑप्शन ए प्राइमरी सोर्स प्राथमिक स्रोत का। ये आपने अभी मैंने प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्सरी तीनों के आपको बताया था कि उनसे कौन से इसमें आता है, कौन सा कौन से स्रोत में आता है। प्राइमरी, सेकंडरी और टर्सरी तीनों एक एक करके आपको बताया गया था। ऑप्शन है आपका प्राइमरी सोर्स प्राथमिक स्रोत का, ऑप्शन बी सेकेंडरी सोर्स द्वितीय स्रोत का, ऑप्शन सी टर्शरी स्रोत तृतीयक स्रोत का, option D non document source गैर दस्तावेज स्रोत का। यह आपने अभी एक एक करके आपने तीनों सोर्स देखे थे, तीनों क्या आपने सोर्स आपने देखे थे। तो ये जो आपका था, जो आपका पूछा गया रिसर्च, क्या पूछा गया आपका, जो रिसर्च मोनोग्राफ था ये कौन से इसमें आता है, तो रिसर्च मोनोग्राफ आपका आएगा प्राइमरी सोर्स में, किसमें, प्राथमिक स्रोत में आपका आता है। क्वेश्चन 25 का ऑप्शन है आपका राइट है। एक बार फिर से आपको प्राइमरी सोर्स, सेकेंडरी सोर्स और टर्सरी सोर्स रिकॉल कराते हैं। प्राइमरी सोर्स में आपका था पीरियोडिकल रिसर्च, रिसर्च हो गया, रिपोर्ट हो गया, कॉन्फ्रेंस प्रोसीडिंग हो गया, पेटेंट हो गया, स्टैंडर्ड्स हो गया, ट्रेड हो गया, लिटरेचर हो गया, थेसिस, ये सभी क्या आपके प्राइमरी सोर्स है यानी प्राथमिक स्रोत है। नेक्स्ट है आपका सेकेंडरी सोर्स, द्वितीयक स्रोत है आपका indexing services, abstracting services, review of progress, reference works, treatises, monographs, text books, ये सभी आपका सेकेंडरी सोर्स हो गया यानी द्वितीयक स्रोत हो गया। नेक्स्ट है आपका टर्सरी सोर्स, तृतीयक स्रोत, year book and dictionary, bibliographies, location list of periodicals, list of indexing and abstracting services, guide, list of research in progress, guide to professional organisation, ये सभी आपका टर्सरी सोर्स था। ये सभी क्या आपका टर्सरी सोर्स में आता है, ये सभी आपका टर्सरी सोर्स में आता है। ये क्वेश्चन था आपका 25, इसका जो राइट आंसर है आपका ऑप्शन ए, ये आपका प्राइमरी सोर्स में आता है। जो रिसर्च मोनोग्राफ है वो किस में आता है आपका, ये आपका प्राइमरी सोर्स में आएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन होगा आपका क्वेश्चन नंबर 26। क्वेश्चन 26 में आपका दिया गया India a reference annual is an example of. India a reference annual किसका उदाहरण है? जो इंडिया है वो एक रेफरेंस एनुअल जो है वो किसका उदाहरण है? तो बताइए जो इंडिया रेफरेंस एनुअल है वो किसका उदाहरण है, एग्जाम्पल किसका है आपको बताना है। ऑप्शन है आपका हैंडबुक हस्त पुस्तक, ऑप्शन बी इंसाइक्लोपीडिया विश्वकोश। ये क्वेश्चन भी आपका इम्पोर्टेंट है। जो आपका इंडिया रेफरेंस एनुअल है वो किसका एग्जाम्पल है, किसका उदाहरण है आपको बताना है। ऑप्शन है आपका हैंडबुक दिया गया हस्तबुक, ऑप्शन बी इंसाइक्लोपीडिया विश्वकोश, ऑप्शन सी ईयर बुक वार्षिक ग्रंथ, ऑप्शन डी डायरेक्टरी निर्देशिका।
ऑप्शन डी क्या आपका डायरेक्टरी निर्देशिका आपको दिया गया। तो ये किसका एग्जाम्पल है, किसका उदाहरण है आपका? ईयर बुक यानी वार्षिक ग्रंथ का ये उदाहरण है। जो आपका इंडिया ए रेफरेंस एनुअल है वो किसका एग्जाम्पल है, किसका उदाहरण है आपका? ईयर बुक वार्षिक ग्रंथ का ये उदाहरण है, ये उदाहरण है। ये जो पुस्तक होती है आपकी, ये पुस्तक जो आपकी है विकास से लेकर ग्रामीण से शहरी तक और उद्योग से लेकर आधारभूत संरचना, विज्ञान और प्रौद्योगिकी, कला और संस्कृति, अर्थव्यवस्था हो गई आपके, स्वास्थ्य रक्षा हो गई, शिक्षा हो गई और जनसंचार के सभी पहलुओं से क्या है संबंधित है, एसोसिएटेड है, रिलेटेड है। यह भारतीय सूचना और प्रसारण मंत्रालय के प्रकाशन विभाग का प्रकाशन है। किसका प्रकाशन है आपका? जो भारतीय सूचना और प्रसारण मंत्रालय है उसके प्रकाशन विभाग का प्रकाशन है। कौन? जो आपकी इंडिया रेफरेंस एनुअल है, जो आपकी ईयर बुक है, वार्षिक ग्रंथ है। ये आपका कहाँ से, जो आपका ए रेफरेंस एनुअल है विभिन्न क्षेत्र में देश की प्रगति का क्या है व्यापक यानी कि ईयर बुक होता है। व्यापक क्या होता है? ईयर बुक होता है। तो यह एग्जाम्पल किसका है? ईयर बुक का है, वार्षिक ग्रंथ का एग्जाम्पल है। यह जो पुस्तक होती है, जो आपकी ईयर बुक जो पुस्तक है, ये विकास से लेकर ग्रामीण यानी विकास से लेकर कहाँ से कहाँ तक, ग्रामीण से शहरी यानी गाँव से शहर तक, यानी कि गाँव से शहर तक हो गया, और उद्योग से लेकर आपके आधारभूत संरचना हो गया, और विज्ञान और प्रौद्योगिकी हो गया आपका, कला और संस्कृति हो गया, अर्थव्यवस्था हो गई, स्वास्थ्य रक्षा हो गया आपका, शिक्षा हो गई, जनसंचार हो गए, सभी जितने भी आपको बताए गए सभी से संबंधित है। यह जो भारतीय सूचना और प्रसारण मंत्रालय के प्रकाशन विभाग का क्या है प्रकाशन है, मंत्रालय के प्रकाशन विभाग का प्रकाशन है। तो क्वेश्चन 26 का आपका ऑप्शन सी राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा आपका क्वेश्चन नंबर 27। क्वेश्चन 27 में आपका पूछा गया है which one is the most suitable source to know about the information of a particular place. Which one is the most suitable source to know about the information of a particular place. किसी विशेष स्थान की जानकारी के लिए सबसे उपयुक्त स्रोत है। आपसे पूछा गया क्वेश्चन 27 में किसी विशेष जो स्थान है उसकी जानकारी के लिए सबसे जो उपयुक्त जो स्रोत है आपका यानी सुटेबल जो सोर्स है वो क्या है। ऑप्शन है आपका encyclopedia, option B gazetteer, option C year book, option D directory यानी निर्देशिका या फिर डायरेक्टरी। तो बताइए कौन सा आपका जो जानकारी आपको प्राप्त करनी है किसी भी जगह की, यानी कि जो आपकी पर्टिकुलर एक प्लेस है, उस प्लेस की अगर आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए, उसकी जानकारी अगर आपको चाहिए तो उस जानकारी को आप किस सोर्स के माध्यम से पता लगा सकते हैं, उसकी जो इन्फॉर्मेशन है आप कैसे जान सकते हैं। तो उनकी इन्फॉर्मेशन का आपको बताना है, तो उसकी इन्फॉर्मेशन आप अभी आपने देखा था गजेटियर के माध्यम से। किसके माध्यम से? गजेटियर के माध्यम से। हम अभी आपने जो क्वेश्चन देखा था राजस्थान जयपुर वाला, जिसकी आपको उसकी जलवायु का क्या, जो जलवायु थी आपकी।